आईपिल दुहजार चोबीस में मुंबई इंडियन्स टीम का समय ठीक नहीं चल रहा है क्योंकि आपको बता दे कि आईपिल दुहजार चोबीस का मुंबई इंडियन्स ने अपना तीसरा मुकाबला खेला जहां राजिस्तान रॉयल्स के सामने मुंबई इंडियन्स का तीसर में शुने रन पे आउट हुए ये देख सकते हैं मुंबई इंडियन्स टीम का टॉप अडर जहां इशान किशन ने 14 गेंदू में 16 रन जबकी तिलिक वर्मा ने 29 गेंदू में 32 और कप्तान हार्दिक पांडिया ने 21 गेंदू में 34 रनों की शांदारबारी खेली जिसके चलत मुंबई इंडियन्स की टीम 125 रन तक पहुच गई 20 ओर में 9 विकेट के नुकसान पर जहां राजस्तान रॉयल्स टीम ने बल्लेबाजी की सस्वी जैसवाल ने 10 बटलर ने गिया 13 और सेमसन ने 12 रन की बारी खेली रियान पराग जो इन फार्म बल्लेबाज है नावाद 49 इंडियन्स की शांदार बारी रियान पराग ने खेली जिसके चलते इस मुकाबले को आसानी के साथ 15.1 15.3 और के बाद 127.1 पर 4 विकेट गवाई जहां 6 विकेट से ये मुकाबला राजस्तान रॉयल्स की टीम जीत चुकी है अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो व पेज को फालो करना ना भूले